राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं आपको अपनी वीडियो में बताने जा रही हूँ अनंत चतुर्दशी 2024 में कब है, 16 या 17 सितंबर को। बंधुओं, भगवान विष्णु को पालनहार बताया गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अनंत चतुर्दशी के दिन भगवान विष्णु की विशेष पूजा अर्चना करने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं शीघ्र अतिशीघ्र पूरी हो जाती हैं। साथ ही इस दिन गणेश उत्सव का समापन भी होता है। इस बार अनंत चतुर्दशी की तारीख को लेकर बहुत कंफ्यूजन है। कोई कह रहा है कि 16 सितंबर की है और कोई कहता है 17 सितंबर की है। बंधुओं, अब हम जानते हैं कि अनंत चतुर्दशी का व्रत कब रखा जाएगा और इसकी पूजा विधि क्या है, शुभ मुहूर्त क्या है। बंधुओं, अनंत चतुर्दशी का पर्व भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि के दिन रखा जाता है। इसे अनंत चौदस भी कहा जाता है। भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने के लिए यह तिथि बहुत उत्तम बताई गई है। यह तिथि मनोकामना पूर्ति करने वाली बताई गई है। इस दिन जो व्यक्ति सच्चे मन से पालनहार भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं, उसकी सभी इच्छाएं पूर्ण हो जाती हैं। इस दिन गणेश उत्सव का समापन भी होता है और गणेश जी का विसर्जन भी किया जाता है। बंधुओं, अनंत चतुर्दशी का महत्व क्या है, यह भी मैं आपको अपनी वीडियो में बताने जा रही हूँ। बंधुओं, अनंत चतुर्दशी तिथि का आरंभ 16 सितंबर को दिन में तीन बजकर ग्यारह मिनट पर दोपहर बाद होगा। वहीं 17 सितंबर को सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर चतुर्दशी तिथि का समापन होगा। शास्त्र विधि अनुसार उदयकाल व्यापन तिथि मानी जाती है, इसीलिए अनंत चतुर्दशी का पर्व 17 सितंबर को सुबह रखा जाएगा। इसी दिन गणेश जी का विसर्जन होगा। अनंत चतुर्दशी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है? लाभ चौघड़िया सुबह दस बजकर तिरतालीस मिनट से बारह बजकर पंद्रह मिनट तक होगा। इस अवधि में आप पूजा कर सकते हैं। बंधुओं, अनंत चतुर्दशी पूजा विधि क्या है? अनंत चतुर्दशी के दिन सुबह सूर्य उदय से पहले स्नान करें और फिर व्रत का संकल्प लें। वैसे तो अनंत चतुर्दशी की पूजा किसी पवित्र नदी, सरोवर के किनारे करने का विधान है। यदि आप किसी पवित्र नदी पर जा सकते हैं तो ठीक है, वरना आप घर के मंदिर में भी पूजा कर सकते हैं। पूजा के लिए सबसे पहले भगवान विष्णु की शेषनाग की शैया पर लेटे हुए प्रतिमा की स्थापना करें।
बंधुओं,
वैसे तो अनंत चतुर्दशी की पूजा किसी पवित्र नदी, सरोवर के किनारे का विधान है। यदि आप किसी पवित्र नदी पर जा सकते हैं तो ठीक है, वरना आप अपने घर के मंदिर में भी पूजा अर्चना कर सकते हैं। पूजा के लिए सबसे पहले भगवान विष्णु की शेषनाग की शैया पर लेटे हुए प्रतिमा का स्थापना करें। इसके बाद एक डोरा लें, उसमें चौदह बार गांठ बांधें। इस डोरे को भगवान की तस्वीर के पास रख दें। डोरा रखते समय ओम अनंताय नमः मंत्र का जप करें। इसके बाद पुरुष अपने दाहिने हाथ में और स्त्री अपने बाएं हाथ में डोरे को बांध लें। इसके बाद अनंत चतुर्दशी की कथा का पाठ करें, क्योंकि इसके बिना आपको अपने व्रत का पूरा फल नहीं मिलता। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना विधि विधान से करें और फिर आरती करें। फिर ब्राह्मणों को भोजन कराएं। ब्राह्मणों को भोजन कराने के बाद परिवार सहित आप स्वयं भी प्रसाद ग्रहण करें। बंधुओं, यदि आप अनंत चतुर्दशी की इस प्रकार विधि विधान से पूजा करेंगे तो भगवान विष्णु आपके सभी मनोरथ शीघ्र अतिशीघ्र पूर्ण कर देंगे। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साथ शेयर अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखना ना भूलें। धन्यवाद। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।